अगर आप भी चाहते हैं कम तेल का कुछ बनाना ब्रेकफास्ट के लिए या आपका कुछ अलग सा खाने का मन है तो ट्राई कीजिएगा ये सूजी अप्पम की रेसिपी। आप देख सकते हैं ये कितने सॉफ्ट और स्पॉन्जी हैं और बनाना बहुत ही ईजी है। इंस्टेंट आप इसे बना सकते हैं, दस मिनट में बनके ये रेडी हो जाएगा। और इसी के साथ खाए जाने वाली ये बहुत ही टेस्टी आज मैं आपके साथ चटनी की रेसिपी शेयर करूँगी जिसे आपने पहले कभी नहीं ट्राई किया होगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले जार में हम डालेंगे सूजी। तो मैंने ये एक कटोरी सूजी ली है और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार, साथ ही में बहुत ही थोड़ी सी हम इसमें चीनी डालेंगे, आधा छोटी चम्मच। इसको अच्छे से पीस के इसका पाउडर बना लेंगे और अब हम इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे। जितनी हमने सूजी ली है उतनी ही हमें दही लेनी है, मतलब एक कटोरी मैंने यहाँ पे सूजी ली है, एक कटोरी हम लेंगे दही और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे एक कटोरी ही पानी। तो पहले शुरू में आप पानी कम डालें, ज़रूरत के हिसाब से हम बाद में इसमें पानी और डाल देंगे। शुरू में एक साथ सारा पानी ना डालें। अब दही, पानी और सूजी को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और इसका एकदम बढ़िया सा स्मूथ सा बैटर बना लेंगे। बैटर की आप कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, इस तरीके का हमें बैटर चाहिए। तो अभी हम इसमें पानी नहीं डालेंगे, अभी हम इसे 10 मिनट के लिए उठा के साइड में रख देंगे क्योंकि सूजी थोड़ी सी फूलती है, बाद में ज़रूरत लगेगी तो उसके हिसाब से हम इसमें पानी डालेंगे। दूसरी साइड चलिए अब चटनी बना लेते हैं। तो उसके लिए हमें यहाँ पे चाहिए चने, जो भुने हुए चने होते हैं ना वो हमें यहाँ पे लेने हैं। छिलका हम हटा देंगे, ये मैंने दो से तीन चम्मच के करीब लिया है। और अब इसके अंदर हम डाल देंगे दो बड़े चम्मच चने की दाल। इसको भी हम हल्का सा भून के डालेंगे, मतलब लो फ्लेम पे हमें इसको रोस्ट करना है। दो बड़े चम्मच हम इसमें चने की दाल डालेंगे भुनी हुई। और इसी के साथ जो सूखा गोला होता है वो मैंने यहाँ पे लिया है तीन बड़े चम्मच, इसको हम कद्दूकस करके डालेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, साथ ही में थोड़ी सी हम हरी मिर्च इसमें ज़्यादा डालेंगे, तीन से चार, क्योंकि ये जो चटनी है ना हल्की सी चटपटी ही अच्छी लगती है। एक छोटा टुकड़ा हम इसका अदरक का डालेंगे और अब इसमें भी हम चीनी डाल देंगे, आधा छोटी चम्मच नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। और अब इसमें हम डालेंगे दही तीन बड़े चम्मच। तो तीन चम्मच दही डालने के बाद पहले हम इसे अच्छे से पीस लेंगे और जितनी हमें ज़रूरत होगी उतना पानी डाल के हम इसको पीसेंगे। दही नहीं डालना ज़्यादा, बस तीन चम्मच दही डालेंगे, थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको अच्छे से पीस लेंगे। आप देख सकते हैं चटनी आपको कुछ इस तरीके की दिखेगी। अगर आपको ये चटनी थोड़ी सी गाढ़ी लगती है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी और डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो चटनी की कंसिस्टेंसी है ना बिल्कुल परफेक्ट है। अब इसके ऊपर हम लगाएंगे तड़का, राई और कड़ी पत्ते का जो तेल के अंदर डाल के लगाते हैं नॉर्मली तड़का, वो हम इसके ऊपर लगा देंगे। इससे क्या है, जो चटनी का टेस्ट है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा।
इस चटनी को आप बना के आराम से दो से तीन दिन तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती। किसी भी पराठे के साथ, किसी भी सैंडविच के साथ आप इसे सर्व कीजिए, और ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा जो भी आप पराठा या सैंडविच खाएंगे। तो चटनी हमारी रेडी है और दूसरी साइड यहाँ पे सूजी को रखे हुए भी 10 से 12 मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं थोड़ी सी जो इसकी कंसिस्टेंसी है वो थोड़ी सी गाढ़ी है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखें बहुत ज़्यादा हमें पतला बैटर नहीं चाहिए, बैटर कुछ इस तरीके का होना चाहिए। अब बस लास्ट में हम इसमें डालेंगे इनो। तो इनो का जो पूरा एक पाउच होता है वो हम इसमें सारा इनो डाल देंगे। और अब इसके ऊपर बहुत ही थोड़ा सा हम पानी डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इनो डालने के बाद आप देखेंगे ये जो बैटर है थोड़ा सा फूल जाएगा। और अब आपको मैं बैटर दिखाती हूँ किस तरीके का होना चाहिए। ये देखिए, इस तरीके का हमें बैटर चाहिए। तो ये बैटर हमारा रेडी है। अब इसे ज़्यादा देर के लिए हम नहीं रखेंगे, तुरंत ही हम appam बनाना शुरू करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पे आपको ना नॉन स्टिक पैन लेना होगा। नॉन स्टिक पैन पे ये बहुत ही अच्छा बनेगा और बिना तेल के बनेगा। तो यहाँ पे गैस की फ्लेम को मैंने लो टू मीडियम पे किया है और पैन बहुत ही हल्का सा गर्म है। अब इसके बीच में ना हम बैटर डालेंगे। तो सारा बैटर एक ही साथ बीच में डालेंगे, ऐसे फैला के नहीं डालेंगे। तो एक बड़ा चमचा के करीब हम इसमें बैटर डालेंगे और हल्के हाथों से हम इसको ऐसे घुमा लेंगे। तो ध्यान रखें ये जो appam है ये बहुत ज़्यादा पतला नहीं अच्छा लगता, थोड़ा सा मोटा ही अच्छा लगता है, इसलिए आप इसको थोड़ा सा मोटा ही फैलाएं। अब बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसे ऐसे ही सिकने देंगे, बिना छेड़े, ना ही हम इसे ढकेंगे, ना ही हम इसको गैस की फ्लेम को हाई पे करेंगे। और धीरे धीरे आप देखेंगे इस तरीके से इसमें बबल बनने लगे हैं। ये देखिए कुछ इस तरीके का आपको दिखेगा। जब आपको लगेगा कि ऊपर की जो लेयर है वो अच्छे से सूख गई है, मतलब सिक गई है, तब हम इसको हटाएंगे। और इसे हमें सेकना एक ही साइड है, दूसरी साइड से नहीं सेकना, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। इसलिए गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम पे रखें। जैसे ही आप देखेंगे ये ऊपर की साइड से सूख गया है और नीचे की साइड से आपको मैं दिखाती हूँ ये अच्छे से सिक गया है। तो ये बहुत ही बढ़िया हमारा instant sooji appam बन के रेडी है। आप देख सकते हैं नीचे से कितना अच्छा सिका है और ऊपर से जिस तरीके के हमें बबल्स चाहिए बिल्कुल वैसे ही बना है। तो यहाँ पे इसी तरीके से बाकी सारे हम बना के रेडी कर लेंगे और इसे आप सर्व करें चटनी के साथ, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो सुबह का ब्रेकफास्ट हो या शाम को आपको कुछ हल्का फुल्का खाना है, बिना तेल का खाना है, तो उसके लिए बेस्ट रेसिपी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ट्राई करने के बाद ना मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज की मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी ये भी बताइएगा कमेंट करके। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।